मत्वरा के थाना हाईवी छित्र में चोरों के हौसले बुलंद हैं चोर आए दिन किसी न किसी वारदात को अंचाम देकर पुलिस को खुली चुनौती दे रहे हैं इस बार सातिर चोरों ने थाना हाईवे छित्र की पॉश कॉलोनी मोती कुंज में एक मकान के ताले चटका दिये यहां से चोर दिन दहाडे लाखों रुपे की जोयलरी और नगदी पर हाथ साफ कर गए जानकारी के अनुसार मकान स्वामी के आर गल्स डिग्री कॉलिज की रिटार्ड प्रोफेसर कुसुम बांके विहारी मंदिर में दर्शनों के लिए अपनी बहन के साथ गई हुई थी उन्हें इस घटना की जानकारी वापस लोटने पर मिली उन्होंने देखा के घर के सभी ताले तूटे हुए हैं अंदर जाकर देखा तो उनके होश उड़ गए घर में रखी पचास जार रुपे की नगदी और लाखों रुपे की ज्वेलरी घर से गायत थी उन्होंने इसकी सूचना एक तो बारे डायल पुलिस को दी वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने मौका मौयना कर मामला दर्ज कर जान सुरू कर दी है गटना के संदर में प्रोफेसर महला की बहन ने जानकारी देते हुए बताया कि चोरों ने घर में कुछ भी नहीं छोड़ा है घर में रखी लाखों रुपे की जोयलरी और नगदी चोरों ने चुराली है अब घर में उनके पास बिलकुल भी कुछ भी नहीं बचा है तो हम ने देखा कि बाहत का पाना लगा हुआ है यато एक खाना जए हार इंटर्रॉप था वह चैनी आटाओले से टोड़ा हुआ है तो जो दिदी का मेरा बैटूम है उसकी हर्मारी खुळी हुई ह louid उसका शारा समारा समट बैट पे पड़ा हुआ हुआ था जब हम दूसरे कमरे में गए तो दीदी की सेफ खुली हुई थी, उसके दौनों लॉकर खुले हुए थे, सारा समार नीचे गिरा हुआ था, उसके पास में मंदिर था, मंदिर में भी जो दो-तिन डिप रह थे वह बाहर गिरे हुए थे, उसके पास एक और सेफ रखी थी, उस सेफ रखी थी, उसके भी लॉकर खुला हुआ था, और उसके कप्टर नीचे के रहुआ थे, अब कुछ CC के अमने में भी आया गया है, जो कि दीदी की घर में लगा हुआ था, इसल जो लड़के आये हैं, वो सम्माल लेकी जो गए हैं, उसके दीदी की सारी ज्वैलरी है, घर में ना तो एक जर्णी बची है, और ना भी एक रूपया बचा है, जब कि दीदी की घर में कैश भी रखा था, और जर्णी भी रखी थी, रूपे के सारी अभी हमने देखा, तो घर में पचास रूपे भी नहीं है,